नमस्कार किसान भाइयों, मैं मनोज फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल agarioma में। किसान भाइयों, धान की खेती करने वाले किसान इस बार ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, क्योंकि जो किसान dhan ki nurseri डाल दिए हैं उनकी नर्सरी अच्छी तरह से अंकुरित नहीं हो पा रही है। कुछ धान के बीज में अंकुरण होकर सूख जा रहे हैं या उनमें अंकुरण की प्रक्रिया ही नहीं हो रही है। तो किसान भाइयों, इसके पीछे के क्या कारण हैं, कैसे हम अपनी नर्सरी को इस समस्या से बचा सकते हैं। जो किसान भाई अभी तक dhan ki nurseri नहीं डाले हैं उन्हें इस समय पर किस तरह से नर्सरी डालनी चाहिए, dhan ki nurseri अच्छी ग्रोथ के साथ पूरी तरह तैयार हो सके। तो किसान भाइयों, आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। यदि आप इस समस्या से परेशान हैं तो आसानी से इस समस्या से आप बचाव अपनी नर्सरी की कर सकते हैं। देखिए किसान भाइयों, जो हमने नर्सरी दिखा रहे हैं इसमें वही समस्या देखने को मिल रही है। कुछ बीज में अंकुरण हो रहा है और कुछ बीज ऐसे ही हैं, कुछ बीजों में अंकुरण होकर सूख रहे हैं। इसके पीछे के क्या कारण है? उसके पीछे के जो कारण है वो है किसान भाइयों तापमान। मौसम के कारण यह समस्या देखने को मिल रही है। किसान भाइयों, धान की अंकुरण होने की जो अच्छी परिस्थिति होती है वो है तापमान। 30 से 35 डिग्री के बीच का तापमान नर्सरी के अंकुरण के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। लेकिन किसान भाइयों, जब 35 डिग्री से ऊपर का तापमान हो जाता है तो, तो ऐसी ही समस्या देखने को मिलती है। जितना अधिक तापमान बढ़ेगा उतनी ही ज़्यादा समस्या बढ़ती जाएगी। इस वर्ष किसान भाइयों, आप चाहे किसी भी क्षेत्र के हों, 35 डिग्री के ऊपर का तापमान आपके यहाँ होगा ही होगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर 40 से 42 डिग्री तक का तापमान जो है कि पार हो चुका है। ऐसी भयंकर गर्मी में dhan ki nurseri का अंकुरण सही से नहीं हो पाता है, जिसके कारण कुछ पौधे उग जाते हैं और कुछ पौधे बड़े हो जाते हैं और कुछ पौधों में अंकुरण हो रहा होता है, कुछ वैसे ही बीज आपको देखने को मिल जाते हैं। यह एक प्राकृतिक समस्या इसे हम कह सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप अभी तक नर्सरी नहीं डाले हैं तो इस समस्या का उपाय आप पहले से ही कर सकते हैं। बहुत सारे किसान बीज को सीधे खेत में डाल देते हैं, अंकुरित नहीं करते हैं। किसान भाइयों, तापमान को देखते हुए इस बार बीज में अंकुरण करके ही बीज को डालना चाहिए। ऐसी समस्या खेत में देखने को नहीं मिलती है। किसान भाइयों, आप किसी भी वैरायटी की नर्सरी डाल रहे हैं उसका थोड़ा सा अंकुरण आपको ज़रूर करना है, तभी आप अच्छी dhan ki nurseri उगा पाएंगे। क्योंकि जब पहले से ही आप बीज का अंकुरण कर लेंगे, उसी तापमान में बुआई करेंगे तो ऐसी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। किसान भाइयों, यदि आपने पहले से नर्सरी डाल दिए हैं तो ऐसी समस्या नर्सरी में देखने को आपको मिल रही है तो इसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करने की ज़रूरत है, नहीं तो यह समस्या आपकी नर्सरी को बिल्कुल ख़राब कर सकती है। इसके लिए आपको नर्सरी के चारों तरफ किसान भाइयों जो है कि प्लास्टिक या किसी और चीज़ से जो है ढक देना है, जिसके चारों तरफ गर्म हवाएं अंदर न जाएं और सिंचाई करते रहना है, जिससे तापमान कुछ हद तक कम हो जाएगा। निरंतर नर्सरी में नमी बनाए रखें। दो से तीन डिग्री का जो है कि तापमान जो है कि टेम्परेचर वो है कम हो जाता है, जिससे अंकुरण की समस्या इससे नहीं होती है। यदि किसान भाइयों आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो निरंतर शाम के समय आपको सिंचाई करना चाहिए, इससे भी काफ़ी हद तक जो है कि तापमान कम हो जाता है, जिससे अंकुरण की प्रक्रिया में हेल्प मिलती है। लेकिन किसान भाइयों एक और समस्या आती है, यह सब कुछ करने के बावजूद अंकुरण भी सही हो गया है, सही से हमारी जो है कि नर्सरी जो है कि वो भी चल रही है, लेकिन तेज़ धूप के कारण पौधे सफ़ेद हो रहे हैं, पौधों में पीलापन दिखाई दे रहा है और पौधे पीले होकर झुलस रहे हैं, जो कि एक बहुत बड़ी यह समस्या है। इसके लिए आपको निरंतर शाम के समय सिंचाई करना है और खेत से सुबह पानी बाहर निकाल दें। सिर्फ पर्याप्त नमी आपको बनाए रखना है, यह अभी समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। बाकी किसी भी प्रकार का उर्वरक नर्सरी में देने से आपको बचना चाहिए, नहीं तो यह समस्या और भी बढ़ जाएगी और dhan ki nursery आपकी ख़राब हो सकती है। तो किसान भाइयों यह छोटी-छोटी जानकारियाँ थी जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी थी। किसान भाइयों यह समस्या आपके नर्सरी में अगर दिखाई दे रही है तो आप इस उपाय को करके अपनी समस्या को आप आसानी से दूर कर सकते हैं। किसान भाइयों फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तक के लिए धन्यवाद।